नमस्का दोस्तों एक बर में से आपका स्वागत करती हूं ओके फ्रेजिट में और आज जिस बिजनस आइडिया को लेकर आई हूं वो बिजनस आप अकसर अपने घर के आसपास दुकान या फिर मोहले में बाजार में शॉपिंग मॉल्स में देखते हूंगे और अलग लेवल मालि का ये बिजनस होता है छोड़े लेवल से स्यूरू कर सकते हैं अब उंचे लेवल पर भी ये बिजनस पहुंच जाता है जी हा यहां मैं बात कर यह बहुत ही दिग कॉमन तरह के जूते आपको मार्केट में मिल जाएंगे और हर तरह के जूतों की अलगलग कॉस्ट होती है तो आज मैं आपको इसी फुट्वेर के बिजनस से जुड़े हुए तमाम पहलू बताऊंगी और साथ ही साथ बताऊंगी कि कैसे आप कितनी लागत से-से शुरू करके मुन ले करें हैं सबसे पहले के कारोबार के हिसाब सी दुकान चुराहे पर यह ऐसी जगा हो जहाँ जादा से जादा लोगों का आवगमन हो कोशिश करें कि आप ऐसी जगा शौप या शोरूम ले जो मुख्य मार्केट में आता हो जिससे आपकी शौप या शोरूम में अधिक से अधिक लोग आ सकें आप किराय की दुकान 8000 से 10,000 रुपए हर महीने के हिसाब से ले सकते हैं य इसमें रुपए 15,000 से 20,000 रुपए तक का खर्च आएगा फुट्वेर का बाहर से डिस्पेट इसके उपरां दुकान की और ग्राहक का ध्यान आकरशित करने के लिए दुकान की ब्रैंडिंग और सजावत की आवशकता होगी जिसमें 20,000 का खर्च आएगा लेटिस फुट दुकान तयार होने के बाद सबसे आवशक और महत्वपूर्ण है फुट्वेर का अच्छी गुणवत्ता और लेटिस फैशन के अनुसार दुकान में उपलब्ध होना जिसके लिए थोग विक्रेताओं से संपर्प कर सकें इसके साथ ही कानपूर, आगरा और दिल्ली जैस इसे शहर में किफायती दामों में फैशन के अनुसार फुट्वेर उपलब्ध है इसमें आपनी पूंजी के अनुसार लागत लगा सकते हैं फिर भी एक लाग रुपए से डेट लाग रुपए तक की आवशकता होगी कम्प्यूटर, उपर दी गई आवशक वस्तों के अलावा कैश काउंटर पर बिलिंग के लिए एक कम्प्यूटर की भी आवशकता होगी जिसकी सहायता से बिल बना सकते हैं साथ ही उसमें अपने कारोबार का लेखा जोखा भी रख सकते हैं एक कम्प्यूटर लगबग गती से 35,000 तक की कीमत के साथ बाजार में उपलप्त है अवशक स्टाफ फुटवेर की दुकान पर अकसर एक साथ कई ग्रहक आ जाते हैं ऐसे में सबी ग्रहकों को अकेले संतुष्ट कर पाना मुश्किल कारे होता है इसलिए सहायता है तो एक से दो लोगों की जरूरत के हिसाब से स्टाफ होना चाहिए जिसके चलते दुकान में आने वाले ग्रहक पूरी तरह से संतुष्ट हो कर जाए मुनाफ़ा कोई भी व्यवसाय करने से पहले उद्द्योगी की नजर मुनाफ़े पर होती है इन दिनों फुटफेर का इस्तेमाल महिलाए काफिक जादा कर रही है अपने फैशन स्टेट्मेंट को बरकरार रखने के लिए जिसके चलते ये कह सकते हैं कि ये कारोबार मुनाफ़े वाला व्यवसाय है यदि थोड़ी से समझदारी और सुजबूच के साथ इस कारोबार को किया जाए तो इसमें 35% से 40% तक का मुनाफ़ा होता है शोरूम और बड़ी दुकान आप अपना बिजनस की स्केटगरी के खोल रहे हैं ये आपको सोचना होगा यानि कि यदि आपके पास इतना बज़ेट है कि आप एक शोरूम खोल सकते हैं तो आपको शोरूम के हिसाब से जगा ढूननी होगी और ग्राहकों को आकरशित करने के लिए दुकान की सजावट ब्रांडिंग भी ज़रूरी है इन सब में लगबग एक लाख रुपए तक का खड़ जाएगा साथी बड़े शोरूम में स्टाफ भी बढ़ जाएगा जिसमें तीन से चार लोगों की आवशकता होगी इसके लावा बिल बनाने के लिए और लेखा जोका रखने के लिए इसमें भी कैश काउंटर पर कंप्यूटर की आवशकता होगी जो की रुपए 30,000 से 35,000 रुपए में मिल जाएगी कुल मिला कर आपको 6,000,000 से 10,000,000 रुपए तक का बजट बना कर चलना होगा यदि आप शोरूम या बड़ी दुकान खोलते हैं उद्यो का रिजिस्ट्रेशन और लोन भारे सरकार के द्वारा लगातार देश के प्रतेक नागरी को आत्मनिर्भर और सर्शक्त बनाने की बात कही जा रही है जिसके चलते MSME के माध्यम से भारे सरकार द्वारा 3,000,000 करोर के पाकेज की घोशना की गई है इसके योजना के अंतरगत 36,000 सूक्ष्म लगू और मध्यम वेबसाइट से जोड़े लोगों को लोन दिया जा रहा है उद्यो का पंजी करन भारे सरकार के द्वारा संचाले सूक्ष्म लगू और मध्यम उद्यो की वेबसाइट पर ऑनलाइन करा सकते हैं तो देखा आपने की कितनी कमलागत के साथ आप इसे शुरू करते हुए इस उंचाईयों तक लेके जा सकते हैं इस बिजनस को लेकिन दोस्तों एक फैक्टर होता है किसमत लेकिन हम सब कुछ किसमत पर नहीं छोड़ सकते हैं हमें रिस्क लेना पड़ता है बिजनस में उसके बाद किस्मत आती है लेकिन हाँ जैसा कि कहते हैं कि आप अपनी मेहनत से किस्मत का भी रुक बदल देते हैं तो इस चीज पर पूरी तरह से अडिग रहे विश्वास कीजिए और साथ ही हमारा साथ देते रहे और जादा से ज अमाम सवालों के जवाब दें कमेंट सेक्षन में आप जितने भी सवाल लिखते हैं या फिर आप जितने भी आइडियास हमासा शियर करते हैं हमारी पूरी टीम लगातार उस पर काम करते हैं और शायद यही वजा है कि हम आज इस पेयार के साथ यहां तक पहुँछ चुके